सो, अभी हम डिस्कस करने वाले हैं rust में tuple क्या होता है। तो बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम यहाँ पे एक rust का फाइल बनाते हैं। तो यहाँ पे हम टाइप करेंगे twenty two underscore tuple dot R S और इंटर कर देंगे, तो ये हमारे tuple का न्यू फाइल बन जाएगा। तो अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम यहाँ पे एक मेन फंक्शन हम बना देते हैं, तो ये हमारा मेन फंक्शन बन गया। तो जैसे कि हम टप, tuple क्या होता है, जैसे कि नॉर्मल सा वेरिएबल है, लेट ए इक्वल्स टू ये एक हमारा एक वेरिएबल बना। तो अगर इस वेरिएबल में हम एक से ज़्यादा वैल्यू को स्टोर करना चाहेंगे तो ये हमारा एरर थ्रो करेगा। तो अगर हम चाहते हैं कि हमारा एक वेरिएबल हो, एक ही वेरिएबल हो, बट उसमें एक से ज़्यादा वैल्यू स्टोर करना चाहते हैं और अलग-अलग डेटा टाइप का वैल्यू को स्टोर करना चाहते हैं, जैसे कि ये हमारा वेरिएबल है तो इसमें हम एक ही वैल्यू स्टोर कर सकते हैं वो भी ठीक है, और एक ही तरह का मतलब एक ही वैल्यू स्टोर कर सकते हैं। बट अगर हम चाहते हैं कि हमारे पास एक वेरिएबल हो और उस वेरिएबल में हम एक से ज़्यादा वैल्यू स्टोर करना चाहते हैं और हर वैल्यू अलग-अलग डेटा टाइप का हो और वो हमारा इजीली रन हो जाए, तो हम यूज करेंगे tuple को। तो tuple को कैसे बनाते हैं, देखो tuple को बनाने के लिए सिंपली हमको लिखना पड़ता है नॉर्मल सा लेट, उस वेरिएबल का नाम जैसे हम ए देना चाहते हैं ए दे देंगे। फिर क्या करेंगे, यहाँ पे हम ये कोलन देंगे, उसका ये नॉर्मल सा ब्रैकेट देंगे, पैरेंथेसिस। फिर हम यहाँ पे डेटा टाइप इनिशियलाइज कर देंगे, मतलब कि हम जिस डेटा टाइप का वैल्यू को स्टोर करना चाहते हैं उसका हम टाइप यहाँ बता देंगे। तो जैसे कि हम यहाँ पे चाहते हैं एक इंटीजर स्टोर करना तो आई थर्टी टू, फिर हम यहाँ पे चाहते हैं कि एक हमारा फ्लोट स्टोर हो जाए तो एक हम यहाँ पे फ्लोट दे देंगे। फिर हम चाहते हैं कि हमारे यहाँ पे एक बूलियन वैल्यू भी स्टोर हो जाए तो हम यहाँ पे एक बूल दे देंगे। और लास्ट में हम यहाँ पे चाहते हैं कि हमारा यहाँ पे एक कैर स्टोर हो जाए तो हम यहाँ पे सिंपली कैर लिख देंगे। और उसका क्या करेंगे, यहाँ पे एक इक्वल्स देंगे, फिर वही पैरेंथेसिस एक दे देंगे। और उसका क्या करेंगे कि हम जिस तरह से यहाँ पे हम डेटा टाइप यहाँ पे दिए उसके हिसाब से हम वैल्यू स्टोर कर देंगे। तो पहले हमारा यहाँ पे दिया हुआ आई थर्टी टू, तो आई थर्टी टू के हिसाब से एक हम जैसे हंड्रेड स्टोर कर देते हैं, फिर कॉमा देंगे। फिर हमारे यहाँ पे दूसरा वैल्यू यहाँ पे दिया हुआ है हमारा एफ थर्टी टू, तो हम यहाँ पे ट्वेल्व पॉइंट फोर स्टोर कर लेते हैं, फिर कॉमा दे करके हमारा थर्ड वैल्यू यहाँ पे हमारा दिया हुआ है बूल, तो बूल में हम क्या करते हैं, बूल में हम यहाँ पे सिंपली फॉल्स स्टोर करते हैं। फिर हमारे यहाँ पे लास्ट में कैर दिया हुआ है, तो कैर में हम क्या करते हैं, एक सिंपली ए को स्टोर, ए को स्टोर कर लेते हैं, ठीक है, और यहाँ पे सेमी कोलन दे देते हैं। और अब क्या करेंगे, सिंपली हम यहाँ पे प्रिंट एल एन करा देते हैं और इसको हम प्रिंट करके देखते हैं कि हम कैसे इसको प्रिंट कराते हैं, ठीक है। तो सिंपली हम यहाँ पे नॉर्मल सा प्लेस होल्डर दे देंगे और ये हमारा वेरिएबल का नाम हम सिंपली यहाँ पे टाइप कर देंगे और यहाँ पे कोलन दे देंगे, सेमी कोलन। बस हमको यहाँ पे ये ध्यान देना है कि जब भी हम tuple data type को हम यूज करें तो हमको अगर उसको प्रिंट कराना है तो ये जो दो, ये जो हमारा प्लेस होल्डर है उसके अंदर हमको एक कोलन देना पड़ेगा।
ये कोलन देने के बाद हमको यहाँ पे एक क्वेश्चन मार्क देना पड़ेगा, ठीक है। पहले हम कोलन देंगे, फिर यहाँ पे हम क्वेश्चन मार्क देंगे और उसके बाद हम जैसा वेरिएबल को प्रिंट कराते हैं उस तरह हम प्रिंट करा देंगे। और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से इसको रन करेंगे तो ये हमारा बिना एरर थ्रो किए ये हमारा यहाँ पे रन हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो hundred, twelve point four, false and A, ये हमारा एक वेरिएबल में ही प्रिंट हो जा रहा है। तो इसलिए हम यूज करते हैं tuple को। tuple को हम इसलिए यूज करते हैं कि हम एक ही वेरिएबल में मल्टीपल वैल्यू को स्टोर करना चाहते हैं और अलग-अलग तरह, तरह का डेटा टाइप को हम एक ही वेरिएबल में यूज करना चाहते हैं, स्टोर करना चाहते हैं। तो अगर ये दोनों चीज को हम यूज करना चाहते हैं एक ही वेरिएबल में तो हम यूज करेंगे tuple को। तो क्या अगर हम अगर इसका सिर्फ एक पार्ट ही हम एक्सेस करना चाहते तो कैसे करेंगे? तो हमको बस इसका ध्यान देना है कि ये जो हमारा tuple होता है इसका भी इंडेक्सिंग हमारा जीरो से ही स्टार्ट होता है। तो ये जो हमारा पहला एलिमेंट है इसका इंडेक्स जीरो है, दूसरा एलिमेंट का इंडेक्स वन है, फिर इसी तरह हमारा सोन चलते जाएगा। तो अगर हम चाहते हैं कि इसका हम फर्स्ट एलिमेंट एक्सेस करें तो सिंपली क्या करेंगे, सिंपली नॉर्मल जिस तरह यहाँ पे प्रिंट करा रहे उस तरह प्रिंट करा, करा लेंगे, फिर सिंपली डॉट देंगे, फिर हम यहाँ पे इसका इंडेक्स टाइप कर देंगे, डॉट के बाद इंडेक्स टाइप कर देंगे। तो हंड्रेड का इंडेक्स हमारा जीरो है तो यहाँ पे हम सिंपली जीरो टाइप कर देंगे और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से इसको रन करेंगे तो ये हमारा यहाँ पे एरर थ्रो करा है। क्यों, हम यहाँ पे सिर्फ एक छोटा सा पोर्शन सिलेक्ट किए थे, तो अनसिलेक्ट करेंगे और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से इसको रन करेंगे तो यहाँ पे देखो ये हमारा सिर्फ और सिर्फ हंड्रेड को प्रिंट करा। अगर हम यहाँ पे चाहते कि हमारा ये ट्वेल्व पॉइंट फोर को प्रिंट करे तो ये हमारा दूसरा इंडेक्स पे, तो नहीं पहला इंडेक्स में हंड्रेड हमारा फर्स्ट इंडेक्स पे, ट्वेल्व पॉइंट फोर हमारा ये देखो हंड्रेड हमारा जीरो इंडेक्स पे है, ठीक है, और ये जो हमारा ट्वेल्व पॉइंट फोर है वो हमारा फर्स्ट इंडेक्स पे। तो सिंपली हम यहाँ पे क्या करते हैं, इसको भी रेप्लिकेट करते हैं और ये जीरो का हम वन बना देते हैं और उसके बाद सिंपली हम यहाँ से इसको रन करेंगे तो ये हमारा क्या करेगा, पहले ये हमारा पूरा tuple प्रिंट करेगा, फिर हमारे एक वैल्यू जो जीरो इंडेक्स पे उसको प्रिंट करे जो कि हमारा हंड्रेड है, फिर उसका जो हमारा फर्स्ट इंडेक्स पे ट्वेल्व पॉइंट फोर है उसको ये सिंपली प्रिंट कर देगा। तो इस तरह से हम प्रिंट करा सकते हैं rust में tuple का कोई भी एक पार्ट। तो tuple क्या होता है, एक वेरिएबल में मल्टीपल वैल्यू को हम स्टोर करना चाहते हैं और वो अलग-अलग डेटा टाइप का हो तो हम यूज करेंगे tuple. और अगर हमको tuple का सिर्फ एक पार्ट यूज करना है तो हमको सिंपली डॉट दे करके उसका इंडेक्स देना है, इसका इंडेक्सिंग जीरो से स्टार्ट होता है। और एक और बात ये देना कि अगर हमको इसको प्रिंट कराना है तो नॉर्मल सा प्लेस होल्डर के अंदर ये जो दो हमारा ब्रैकेट है इसको हम प्लेस होल्डर बोलते हैं, उस प्लेस होल्डर के अंदर एक कोलन देना और उसके अंदर एक हमको सिंपली यहाँ पे हमको एक क्वेश्चन मार्क दे देना। तो इस तरह से हम सिंपली यूज करते हैं tuple को। तो डिस्क्रिप्शन में इसका कोड दिया होगा, इसका टोटल कोड का लिंक दिया होगा, डाउनलोड कर लेना। So thanks for watching my video.